पारिवारिक विवास ज्यादा देखने को मिलता है वजह है कुछ लड़के लड़की धर्म को त्याक कर परिवार के खिलाब चले जाते हैं और साजिश रच्रही गिरों का शिकार हो जाते हैं क्योंकि ये शादियां धर्मान्तरन के तहट एक खास मकसद के लिए करवाई जाती है बहुत से केस लड़कियों को बहला खुसला कर सामने आते हैं तो कई जगाहों पर दवा बना कर शादी करवा दी जाती है इस बीश इलाबाद हाई कोट में एक ऐसा किस्सा देखनी को मिला जिससे ना सिर्फ जस्थ सहाब के भी होश उड़ गए बलकि सीम योगी आधितनाथ भी हैरान हो गए तो आगे कहानी के ट्विस्ट पर आएं पहले कोट में क्या कुछ देखने को मेरा चलिए बताते हैं लगारेज कर आठ हिंदू-मुसलिम जोड़े इलाबाद हाई कोट में सुरक्षा लेने पहुचे सभी ने अलग-अलग समय पर कोट में सुरक्षा के लिए याचिका लगाई लेकिन इलाबाद हाई कोट ने सभी की याचिका खारिच कर दी इलाबाद हाई कोट के इस फैसले से ना सिर्फ आठों लोगों को जटका लगा बलकि योगिस सरकार के लिए भी एक ख़बर एहम है खेर क्यों इन आठ जोडों की याचिका खारिच की गई है बताते हैं दरसल आठ इंदू-मुस्लिम जोडों की याचिका इसलिए खारिच की गई क्योंकि उनकी शादी उत्रप्रदेश गयर कानूनी धर्मसन परिवर्तन प्रतीश शेद अधिनियों के प्रावधानों के अनुपालन में नहीं थी हाई कोट के जज ने अपने आदेश में कहा इस्तरधार्मिक विवाध के मामले है लेकिन ये विवाक इकनून के अनुसार नहीं थे क्योंकि धर्मांत्रण व्रोधिक कानून का पालन नहीं किया गया था इस अध्ये के तहट याचिका करताओ द्वारा मांगी गए राहत नहीं दी जा सकती नतीजतन रिट याचिगा खारिच की जाती है हालकि याचिगा करताओं के लिए ये रास्ता खुला है कि ये कानून की उचित प्रक्रिया का पालन करने के बाद शादी करनी की स्तिती में नई रिट याचिगा दायर करें अब कैसे ये आट लोग हिंदू-मुस्लिम जोड़े योगी सरकार के कानून के भेट चड़ गए या फिर कहा जाए कि ये शादी अपरात को बढ़ावा देने के मकसद से की गई है तो इसमें अगर फिल्म दकेरला स्टोरी का उधारन दिया जाए तो गलत नहीं होगा खेर वो दोसरे केसों की कहानी है चलिए पहले धर्मांतरन विरोधी कानून के बारे में बताते हैं कानून का मकसद धर्मांतरन को रोपना प्रतिबंदित करना है कानून के तहए दोशी को 10 साल जेल 15-50 हजार रुपए तक का जुर्माने का प्राबधान है स्टेस्टी, समुदाई के नाबालिकों और महिलाओं के धर्मांतरन पर 3-10 साल की सजा का प्राबधान है जबरन धर्मांतरन के लिए 3 से 10 साल की जेल और 50 हजार के जुर्माने का प्रापधान है अगर कोई अपने धर्म के बाहर किसी से शादी करना चाहता है तो जोड़े को शादी से 2 महीने पहले जिला मजिस्टेट को प्रस्ताफ देना अनिवार रहे है किसी महीला के शादी केवल उसका धन परिवर्तन करने के मकसद से वो रही है तो शादी को अवैद भोशित किया जाएगा तो इसी कानून के तहत इन आट जोड़ों की याचिका को खारिच किया गया है क्योंकि देश में पिछले कुछ वक्त से तमाम ऐसे केस सामने आये हैं जब महीलाओं को या तो पहला फुसला कर उनके धर्म की बली चड़ाय दी गई या फिर जबरन उन्हें धर्मांतरन का शिकार बना कर प्रताडित किया गया है तो ऐसे मामलों से बचने के लिए योगी सरकार धर्मांतरन कानून लेकर आई खैरे गुट ने इस कानून का जमकर विरोध भी किया लेकिन देश के लिए ये कानून बहुत ज़रूरी है धर्मांतरन विरोधी कानून की क्यों जरूरत? सांस्क्रतिक और सामाजिक सामंजस्य का संरक्षन परंपरा और माननेताओं का संरक्षन होगा दवाब में होने वाली शादियों के मामलों पर रोख थाम लगीगी नियम के तहर शादि को नियाईक माननेता मिलेगी यानि कि धर्मांतरन कानून सिर्फ यूपी ही नहीं पूरे देश के लिए बहतर है और अब जो आठ जोड़े कोर्ट में सुरक्षा लेने के लिए पहुचे थे उसमें पांच मुसलिम लड़कों ने हिंदू लड़कियों से शादी की थी और तीन हिंदू लड़कों ने मुसलिम लड़कियों से शादी की थी इनकी शादी धर्मांतरन विरोधी कानून के खिलाब थी इसलिए कोर्ट ने उन्हें जटका देते हो याचिका को खारिच कर दिया तो इस खबर पर क्या है आपके राय कमेंट कर जरूर बताएं झाल